अस्सलाम वालेकुम तो आज हम बनाने वाले हैं सब्जियों में इस्तेमाल होने वाली ग्रेवी। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर खड़े मसाले ऐड किए हैं इसमें, जैसे तेज पत्ता है और स्टार फूल है, दालचीनी है, छोटी इलायची है और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद फिर मैंने यहाँ पर खोपरा ऐड कर दिया है। सूखा नारियल होता है ना, मैंने वही लिया है, उसको कट कर लिया है और मैंने उसको ऐड कर दिया है और उसको कुछ देर हम भूनेंगे। और उसके बाद यहाँ पर मैंने सूखी हरी मिर्चें ली हैं, जो तड़के वाली होती है ना, वो वाली ली है। तो उसको मैंने अब इसमें मिक्स करने के लिए रख दिया है। अब हम इसको चलाते रहेंगे लगातार और गैस हमको बिल्कुल मीडियम रखना है ताकि हमारे मसाले जले नहीं। और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें काजू ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने काजू भी ऐड कर दिया है और इसको हम चलाते रहेंगे और कुछ देर बाद फिर हम यहाँ पर इसमें प्याज कट कर लेंगे, प्याज डाल देंगे। तो प्याज और टमाटर मैंने पहले से कट करके रखा है। मैं नहीं चाहती कि मैं ज़्यादा बड़ी वीडियो बनाऊँ ताकि आपको दिक्कत हो, तो बस इसलिए मैंने नहीं दिखाया। तो प्याज हम ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने अदरक और लहसुन तैयार करके रखा था और वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और उसको हम कुछ देर ऐसे मिक्स करते रहेंगे और चलाते रहेंगे लगातार। और जब हमारे थोड़े से अदरक लहसुन भी इसमें भून जाएंगे ना, तो उसके बाद मैंने यहाँ पर इसमें टमाटर ऐड कर दिया है। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको ऐसे ही मिक्स करते हुए हम चलाते रहेंगे और ध्यान रखेंगे कि हमारा कोई भी मसाला इसमें जले नहीं। और बस इसी तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबको और चलाते रहेंगे और इसको भून लेंगे कुछ देर तक। तो इसमें मैं पाँच मिनट का टाइम लगेगा आपको, पाँच मिनट तक हमको ऐसे ही इसको मिक्स करते रहना है और चलाते रहना है। और जब तक हमारे जो टमाटर है ना, इसका पानी ना छूटने लगे, तो तब तक हमको इसको ऐसे ही मिक्स करते रहना है और इसको चलाते रहना है ताकि ये चेटे नहीं। और जब हमारा टमाटर कुछ गलने लगेगा ना थोड़ा बहुत, तो इसमें पानी ऐसा दिखने लगेगा आपको। तो उसके बाद फिर हम इसको ढक्कन ढक के पका सकते हैं, तो फिर ये चेटेगा भी नहीं और जल्दी भी हो जाएगा। तो यहाँ पर टमाटरों ने पानी इसमें से निकलना शुरू हो गया है, टमाटर में पानी। तो अब हम इसमें थोड़ा नमक ऐड करेंगे। बिल्कुल ये जो मसाले हैं ना, उसी हिसाब से नमक हमको ऐड करना है, बिल्कुल थोड़ा सा, ताकि हमारे मसाले में ये जो भी ग्रेवी बनेगी उसका, उसमें जो नमक है वो उसके हिसाब से रहना चाहिए, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम सब्जियां बनाएंगे तो हम उसमें भी नमक ऐड करेंगे ना, तो बस इसलिए हमको यहाँ थोड़ा सा नमक ऐड करना है ताकि हमारे मसाले अच्छे से भून जाएं और प्याज टमाटर हमारे जल्दी गल जाएं। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और चलाएंगे और फिर इसको हम ढक्कन ढककर कुछ देर पका लेंगे। तो ढक्कन ढकने से ना ये थोड़ा जल्दी बन जाता है, तो इसीलिए हम यहाँ पर ढक्कन ढकेंगे। और जब ये हमारा गलने लगेगा तो हम इसको चेक करते रहेंगे कि ये चिपके नहीं।
और इसको हम लगातार चलाएँगे और मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फिर हम यहाँ पर इसको ढक्कन ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पर ढक्कन फिर से हम ढक देंगे इसको मिक्स करने के बाद। और ये ग्रेवी बनने के लिए आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और इससे सब्जियाँ बनाना बहुत आसान हो जाता है। और जब हम बिज़ी रहते हैं कुछ कामों में, सबके कुछ ना कुछ काम लगे ही रहते हैं, जिससे कभी-कभी ऐसा लगता है कि फटाफट कुछ सब्जियाँ बनानी है और अच्छी भी बनानी है, तो ये ग्रेवी आपके काम आएगी। तो आप बना सकते हैं ये ग्रेवी। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और चलाते रहेंगे। और उसके बाद अब यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दिया है और इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ठंडा होने में इसको टाइम लगने वाला है। जब ये हमारी बिल्कुल ग्रेवी ठंडी हो जाएगी ना, उसके बाद ही हम इसको मिक्सी में पीसेंगे, वरना ख़राब होने का डर रह सकता है। तो पूरी तरह से ठंडा करने के बाद हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। और सारी ग्रेवी मैंने मिक्सी में पीस ली है, बिल्कुल बारीक पीसना है हमको। और उसके बाद हमने वही कढ़ाई ली है और उसके अंदर ऑयल ऐड किया है थोड़ा सा। और उसके बाद हल्का सा हमारा ऑयल जब गर्म होगा ना, बिल्कुल कम गर्म होता है ना, जैसे उसमें मसाले ऐड करें तो हमारा चेटे नहीं, बस उस तरह का ऑयल। और उसके बाद मैंने यहाँ पर हल्दी और सूखा धनिया पाउडर होता है ना, वो ऐड किया है। और उसको कुछ देर भूनने के बाद हमने इसमें ग्रेवी ऐड कर दी है। तो अब हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। और ये जो हल्दी और हमने यहाँ पर सूखा धनिया पाउडर ऐड किया था ना, हम इसको अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और गैस अभी भी हमारी स्लो ही रहने वाली है, ताकि हमारी ग्रेवी चेटे नहीं। तो इसी तरह से हम इसको मिक्स करते रहेंगे। और ये ग्रेवी आप जितनी देर पकाओगे ना, जैसे आप इसको पाँच मिनट तक धीमी आंच पर पकाओगे तो मतलब ये बिल्कुल सेफ़ हो जाता है। जैसे कि हम इसको पाँच से छः दिन तक भी रख सकते हैं। तो आप जितना इसको पकाओगे उतना टाइम इसका एक्स्ट्रा रहेगा ना, सेल्फ लाइफ इसकी बढ़ती रहेगी। तो मैंने यहाँ पर इसको धीमी आंच पर कम से कम आठ मिनट तक पकाया है। और मेरी ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा है ना, तो मेरा एक हफ़्ता तो निकलने वाला है इसमें। तो आप बस यही ध्यान रखना, जितना अच्छे से आपकी ग्रेवी कुक होगी उतना ज़्यादा टाइम ये सेफ़ रहेगी। और यहाँ पर हमारी ग्रेवी बनकर तैयार है। तो इससे आप बहुत तरह की सब्जियाँ बना सकते हैं और आसानी से सब्जियाँ बन जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे मसाले हमने ऐड किए हैं। तो हमको कुछ एक्स्ट्रा करना भी नहीं पड़ेगा और हमारी सब्जियाँ भी बहुत अच्छा स्वाद देगी। तो आप बनाएं ये रेसिपी और ये वाली ग्रेवी और उससे सब्जियाँ बनाएं, और फिर अगर आपको पसंद आए तो आप कमेंट करना और प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना ना भूलें, सॉरी, और हमको सपोर्ट करते रहना। और कुछ।